ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं सिंग राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक दिसम्बर से दस दिसम्बर यानि कि इन दस दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए एक दिसम्बर से दस दिसम्बर यानि कि इन दस दिनों का शमय किस प्रिकार रहने वाला हैं इन दस दिनों में आपको जिनकें चीजों से फायदा होगा, जिनकें चीजों से आपको शाफधान रहना होगा, साथ इसाथ इन दस दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा, और स्वास्त की महत पपूर्ण जान वीडियो का अगे शुरू करें, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्स करते हैं, इस वीडियो को एक लाइक अभी करें, कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनेश, जै मालक्षमी अबसे लिखें, जैसे भगवान श्री गनेश और मालक्षमी का असिरवाद आपको शिते प्राप्त हो स दोस्तो यह समय घर परिवार तथा सम्मंदियों के साथ अच्छा व्यतित होगा, अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लाबदायक रहेगी, कुछ समय से आप अपने व्यक्तितमें और अधिक शकारात्मक बदलाव लाने का प्रैतन कर रहे हैं, उससे आप को शमाजिक वे परिवारिक सरहाना भी प्राप्त होगी, दोस्तो इस समय आप अपने प्रभाब साली तथा मेठी वानी द्वारा दूसरों पर अपना प्रभाब बना लेंगे, लोग आपके व्यक्तितम से प्रभाबित भी रहेंगे, घर में महत्पपुन व्यक्ति के आग कल भी आप रहेंगे, इसलिए प्रियासरत आपको रहना आवशक है, दोस्तो परिवारिक सर्वदाओं पर भी खर्च होगा, इसी नजदी की मित्र के यहां धर्मिक समारों में जाने का भी आपको अपसर भी मिलेगा, जा दोस्तो इस समय निवेस संबंदी गतिविद्यों पर समय व्यतित होगा और काफी हद तक सफलता भी प्राप्थ होगी, दोस्तो साथी साथ घर्चों की अधिता रहेगी, परन्तु आएके साधन भी बने रहने से दिक्टत आपको महसूस नहीं होगी, दोस्तो इस समय अचानक ही किसी अंजान व्यक्ति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुती फायदेबंद भी रहेगी, अगर कोई प्रॉपर्टी बेचने संबंदित योजना बन रही है, तो उस पर ध्यान आप केंदरित रखें, दोस्तो विध्यार्ती अपनी पढ़ाई के प्रती पूर्ण एकागर चित रहेंगे, दोस्तो साथी साथ यह सम अपने कारे के प्रती पूर्ण रूप से आप समिर्पित रहें, दोस्तो इस समय ग्रहक इस्तितियां आपके लिए उच्चित भाग्या का निर्मान कर रही हैं, इसलिए इनका आप सद्यूब्योग करें, कोई परिवारिक धर्मिक भोजन संबंदित योजना भी बनेगी, जो आपके लिए बहुती फाइदेबंद साबित होगी, परन्तु दोस्तो किसी अंजान व्यक्ति से कोई महत्पपूर्ण बात चीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्ची तरह विचार विमर्स तता जांच पड़ताल आप अवश्च चकरें, छोटी सी लापरवाह से आपके साथ धोका दड़ी हो सकती है, थोड़ा सावधान रहें, दोस्तो इस समय कभी-कभी आत्म केंदरित होने तता एहम की भावना रखने से आपसी बात चीत में कुछ वाद विवाद होने की भी इस्तिती बन रही है, दोस्तो अपने इन गुणों का आप शकारात्मक रूप में उपियोग करें, तो बहतर प्रणाम आपको प्राप्थ होंगे, दोस्तो यह समय अत्यादिक खर्चों की वज़े से आपका बजट भी बिगड़ सकता है, इसका अवश्य आप ध्यान रखें, घर के किसी व्यक्ति के स्वास्त को लेकर कुछ चिंता रहेगी, आप व्यतित करें, ज्यादा आत्म केंद्रित होना आपके संबंदों में खटास उत्पन कर सकता है, अपने वहवार में लचीलापन बना कर रखना आपके लिए अतियावश्क है, जा दोस्तो इस समय किसी वरिष्ट सदस्य के स्वास्त को लेकर जरासे भी लापरवाई दोस्तो कोट से संबंदित कोई मामला अभी उलज सकता है, इसलिए किसी योग्य व्यक्ति से आप सला अवश्च चलें, दोस्तो मन में कुछ नकारात्मक विचार भी उत्पन हो सकते हैं, इसका असर आपकी नीद पर भी पड़ेगा, शकारात्मक प्रवर्ति के लोगों के स अपना समय आप व्यतीत करें, तता कुछ समय एक कांत में बैठकर आतम चिंतन भी आप अवश्च करें, तो आपके लिए लाब प्रद रहेगा, दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से, तो पती पतनी का आपसी सयोग घर परिवार की विवस्ता को उचित तता खुस नुमा बना कर रखेगा, प्रेम संबंद मरियादा पूर्ण रहेंगे परिवारिक सदस्चों के साथ, मनुरंजन संबंदी कारों में भी समय व्यतीत होगा, तता घर में मेहमानों के आगमन से चहल पहल भरा खुस नुमा माहूल भी रहेगा, साती सात जीवन साती की ऐस पूस्त का तथा परिवार का आप अवश्य ध्यान रखें, दोस्तो साथिसाथ इस समय पती-पत्नी के संबंदों में कुछ खटी-मीटी-नोक-जोक संबंद है, परन्तु इस से आपसे संबंदों में और अधिक नजिदी के आएंगे, दोस्तो परिवार तता व्यवसाय के तो अभी व्यवसाय के गति विद्यों में किसी भी प्रिकार के परिवर्तन करने की आप चेश्टा ना करें, जैसा वर्तमान में चल रहा हैं, उस पर ही आप ध्यान केंद्रित रखें, डोंकरी पेसा लोगों को अपना काम बहुती अधिक ध्यान पूर्वक करने की आवश् दोस्तो यह समय अपनी रुक्वी पेमेंट कलेक्ट करने तथा आर्थिक इस्तितियों को मजबूत करने पर आप ध्यान केंद्रित रखें, दोस्तो आपको काफी हद तक सफलता भी प्राप्त होगी, दोस्तो नोकरी पेसा व्यक्तियों को कोई इस्थान परिवर्तन सूचना भी मिलने की संभाव ना है, दोस्तो यह समय व्यवसाय में आंत्रिक, सुधार या इस्थान में कुस बदलाव लाने की आवश सकता है, और ऐसा करना आपके लिए लाबदायक सावित होगा, ओफिस के माहुल में राजनीती जैसी गतिविदियां हो सकती हैं, सरकारी शेवारत व्यक्तियों को भी अपने कारे में उचित योगदान देने से उच अधिकारियों की सरहना भी प्राप्त होगी, जिससे उनको काफी खुसी का अनभव होगा, दोस्तो यह समय मार्केटिंग तथा मेडिया से संबंदित सभी काम सुचारू रूप से संपन ह होते हुए जाएंगे, इसलिए पूर्ण रूप से इन कारेयों के प्रती प्रियास रत रहें, आर्थिक इस्तिती भी बहतर रहेगी, नौकरी पेशा व्यक्तियों का भी ओफिस का वातावरन शांति पूर्ण रहेगा, वैवसाइक गति वीदियों के प्रती अपना आप किसी के समक्ष आप जाहिर ना करें, क्योंकि आपके साथ चीटिंग हो सकती है, सावधान रहें, दोस्तों बात करें आपके स्वास्त के नजरिये से, तो स्वास्त इस समय आपका ठीक रहेगा, परंतु खान पान और दिंचरिया सैयमित रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तों साथ चाथ यह समय आप अपने अंदर उर्जा वे आत्म बल की कमी महसूस करेंगे, मेडिटेशन वे योग पर भी आप कुछ समय वहतीत करें, तो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छ रहेगा, क्या दोस्तों अपने खान पान पर भी आप विशेश रूप स ध्यान दें और नियमित आप योग करें, प्रणियाम करें, स्वस्त रहें